आज हम benne Dosa बनाएंगे। बेने का मतलब होता है makhan dosa या फिर butter dosa या फिर आप loni dosa भी कह सकते हो। इसके ऊपर gun powder भी डालते हैं, घी भी डालते हैं, वो भी हम बनाएंगे। और उस डोसा का बैटर एकदम परफेक्ट कैसे बनाते ये बताऊंगी। और ये डोसा बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। तो आज हम घर पर ही बेंगलुरु का फेमस benne Dosa बनाएंगे। तो कई सारे लोगों के डोसे परफेक्ट नहीं बनते तो उसे पकाना कैसे ये बताऊंगी, मतलब बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट कैसे बनाते ये बताऊंगी।
हेलो फ्रेंड्स, netraskitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम बैटर बनाएंगे। बैटर बनाने के लिए एक कप मोती चावल लेंगे। ये एक राइस की वैरायटी है, आसानी से मार्केट में मिल जाती है। आप यहाँ पर उकड़ा चावल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। इस चावल को एक बड़े से बर्तन में डाल देंगे। साथ ही में आधा कप Urad dal लेंगे, ये भी मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। दाल को भी एक बर्तन में डाल देंगे। फिर खूब सारा पानी डालेंगे इसमें और इस दाल और चावल को अच्छे से धो लेंगे। दाल और चावल को दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लेना है, जब तक कि पानी क्लियर नहीं हो जाए। तो दाल और चावल को मैंने अच्छे से धो लिया। अब हम इसमें खूब सारा पानी डाल देंगे। साथ ही में दो बड़े चम्मच Poha डाल देंगे, इससे डोसा बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और एक छोटा चम्मच मेथी के दाने डाल देंगे, जो कि फर्मेंटेशन प्रोसेस को मदद करता है। अब ऊपर से ढक्कन लगाना है। अब इसे चार से पाँच घंटे तक सोक करने के लिए साइड में रख देंगे। चार से पाँच घंटे के बाद आप देख सकते हो दाल और चावल अच्छे से सोक हो चुके हैं, अच्छे से फूल चुके हैं। अब जो ये पानी है ना, इसे हमें निकाल के फेंकना है। एक बार आपने ये पानी निकाल दिया, फिर दाल और चावल को अच्छे से पीसना है। अब इस दाल और चावल को मिक्सी जार में डाल देंगे, आधा ही डाल देंगे और आधा बाद में पीसेंगे। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी यहाँ पर ठंडा डालना है इसमें। फिर इस बैटर को अच्छे से पीसना है। बैटर को पीसते समय मिक्सी को चालू बंद करें, क्योंकि बैटर जो है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसके लिए हमने इसमें ठंडा पानी यूज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने बैटर को पीस लिया। आप देख सकते हो बैटर ऐसा ही होना चाहिए। इसे आप हाथों में ऐसे मसलोगे ना तो आपको लगेगा कि इसमें बारीक रवा है, ऐसे ही बैटर होना चाहिए। बहुत ज़्यादा इसे दरदरा पीसना नहीं, एकदम फाइन बैटर को आपको पीसना है। इस बैटर को अभी एक बड़े से बर्तन में डाल देंगे और बाकी के दाल और चावल को सेम तरीके से पीस लेंगे। मैंने यहाँ पर दाल और चावल को पीसने के लिए आधा कप पानी यूज़ किया। अब इसके अंदर आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस बैटर को अभी अच्छे से दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे।
नमक और चीनी को अच्छे से मिक्स करना है। जो चीनी डाले ना, उससे डोसा में अच्छे से ब्राउन कलर आता है। तो चीनी डालना बिल्कुल भी ना भूले, ज़रूर इसमें डालें, इससे ब्राउन कलर बहुत ही अच्छा आता है। अब बैटर को अच्छे से फेंट लिया। आप यहाँ पर देख सकते हो एक बड़ा सा बर्तन लिया है, क्योंकि बैटर जब फर्मेंट होगा तब वो बैटर डबल हो जाएगा। तो बड़ा सा बर्तन ही लेना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब इसे ढककर एक वार्म जगह पर फर्मेंट होने के लिए रख देंगे, लगभग आठ से दस घंटे के लिए। आठ से दस घंटे के बाद बैटर हमारा फर्मेंट हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हो कैसे डबल हो चुका है बैटर। इसके अंदर एक जाला बन जाएगा, ये आपको मैं दिखाती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर कैसी जाली बन चुकी है, इसके अंदर हवा भर चुकी है और फर्मेंटेशन वाली खुशबू भी इसमें से आ रही है। इसको अभी अच्छे से मिक्स करना है ताकि एक समान बैटर दिखे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने बैटर को। ऐसे बैटर होना चाहिए। बैटर को फर्मेंट होने के लिए लगभग आठ से दस घंटे लगते हैं गर्मियों के मौसम में और ठंड के मौसम में बारह से तेरह घंटे लगते हैं। अब यहाँ पर बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे थोड़ा सा पतला करेंगे और थोड़ा सा ही पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इस बैटर से कम से कम आठ से दस डोसा बनके तैयार हो गए। ज़्यादा बनाने हैं तो आप इसमें दाल और चावल का इस्तेमाल ज़्यादा करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पानी डालने के बाद बैटर कैसे बन चुका है। ऐसे बैटर होना चाहिए। लगभग इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाला है। तो यहाँ पर हमारा बैटर बन के तैयार है। डोसा बनाने से पहले हम gun powder बनाएंगे। Gun powder बनाने के लिए पैन को अच्छे से गर्म कर लेंगे। एक बार पैन गर्म हो जाएगा तब हम इसमें वन फोर कप चना दाल डाल देंगे और आधा कप उड़द की दाल डाल देंगे। और दोनों दालों को एकदम लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है जब तक कि दाल में से अच्छी सी खुशबू ना आ जाए और दाल का कलर जो है चेंज ना हो जाए तब तक इसे भूनना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। दाल को एकदम लो फ्लेम पर आराम आराम से भूनना है, नहीं तो दाल आपकी कच्ची रह जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दाल को आराम आराम से भून लिया है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है। इसमें से काफ़ी अच्छी खुशबू भी आने लगी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। अब सेम पैन के अंदर वन फोर कप सफ़ेद तिल डाल देंगे और इन्हें भी सेम तरीके से लो फ्लेम पर धीरे धीरे भूनना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और तिल हल्के से चटक नहीं जाते तब तक इसे भूनना है। तो धीरे धीरे इसे भून ले। एक बार आपने इसे भून लिया फिर इसे सेम प्लेट में डाल देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। अब उसी पैन में हम मिर्ची को भून लेंगे। तो 10 से 12 सूखी वाली लाल मिर्च लेंगे, साथ ही में खूब सारा करी पत्ता लेंगे। इससे gun powder में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है।
इन्हें भी आपको लो फ्लेम पर धीरे धीरे भूनना है। इस मिर्ची की जगह आप कश्मीरी लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मिर्चियों को और करी पत्ता को अच्छे से भून लिया, फिर इसे सेम प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। अब दाल, सफ़ेद तिल और मिर्ची और करी पत्ता सब चीज़ें ठंडी हो चुकी है, इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। साथ ही में आधा छोटा चम्मच हींग डाल देंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद जार का ढक्कन लगाकर इसे दरदरा पीसना है। तो दाल को दरदरा पीसना बहुत ही इम्पोर्टेंट है एक gun powder या फिर पूड़ी बनाने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसे मैंने पीस लिया। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हो लगभग एक से डेढ़ महीने के लिए। ये हमारी gun powder या पूड़ी बन के तैयार है। अब बनाते डोसा। तो डोसे के तवे को पहले गरम कर लेंगे, थोड़ा सा उसके ऊपर तेल डाल देंगे। प्याज को कट करके ऐसे फोक पे लगाना है और उसको तेल को ऐसे अप्लाई करना है प्याज से। ऐसा करने से आपका डोसा बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तेल को चारों तरफ लगाने के बाद इसके ऊपर पानी का छींटा मारेंगे और इसे पोंछ लेंगे एक कपड़े से। तवे को अच्छे से पोंछने के बाद फ्लेम को मीडियम रखना है और बैटर को ऐसे बीचों बीच डाल देंगे। बीचों बीच डोसा का बैटर डालने के बाद आप देख सकते हो ऐसे दो से तीन बार इसको राउंड घुमाकर बीच बीच में पतला और बीच बीच में मोटा लेयर रखना है। ऐसे ही आपको डोसा बनाना है। एक बार डोसा सेट हो जाए उसके बाद इसके ऊपर Butter लगाएंगे, मक्खन लगाएंगे, इसलिए इसे benne Dosa कहते हैं। इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है डोसे में। Butter लगाने के बाद इसके ऊपर मेल्टेड घी डाल देंगे। घी यहाँ पर दो चम्मच यूज़ किया है मैंने। घी और पूड़ी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है डोसे में। फिर इसके ऊपर हम डाल देंगे gun powder. इस gun powder को आप इडली के ऊपर, डोसे के ऊपर, अलग-अलग चीज़ों के साथ आप खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। डोसे के ऊपर घी, Butter, gun powder डालने के बाद डोसा ब्राउन और क्रिस्पी होने तक इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना स्पंजी डोसा बना है, एकदम सॉफ्ट डोसा बना है। एक बार डोसा अच्छे से पक जाएगा तब इसे सावधानी से निकाल लेंगे। इस डोसा में घी, Butter और gun powder का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितनी आसानी से छूट गया है तवे से ये डोसा। इसको हम फोल्ड कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा benne Dosa बनके तैयार है। तो बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट स्पंजी डोसा बनाए। ऊपर से थोड़ा सा हम Butter रख देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बाहर से एकदम परफेक्ट ब्राउन कलर आ चुका है, जो कि हमने बैटर के अंदर चीनी डाली थी ना उसकी वजह से। तो ब्राउन कलर बहुत ही अच्छे से आया और क्रिस्पी भी बन चुका है डोसा। तो जब भी आप बैटर को फर्मेंट होने के लिए रख दोगे तब इसमें चीनी का इस्तेमाल ज़रूर करना, उससे इस डोसा का बहुत ही अच्छा कलर आता है। यहाँ पर आप देख सकते हो अंदर का जो लेयर है एकदम सॉफ्ट बना है, एकदम स्पंजी बना है, एकदम परफेक्ट बना है।
तो ये हमारा सुपर क्रिस्पी benne Dosa बनके तैयार है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी ट्राई करने के बाद वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।